कि तुम्हारी भूतिया गर्लफ्रेंड एक फैंटेसी है।
फैंटेसी नहीं है, सच्ची मोहब्बत है हमारी।
मिलती का थोड़ी सच्ची मोहब्बत।
दोस्तों 15 अगस्त के खास मौके पर रिलीज हुई बॉलीवुड की तीन बड़ी फिल्में एक साथ, जिन्होंने दोस्तों बॉक्स ऑफिस पर एक से एक बढ़कर कलेक्शन किया है। वहीं दोस्तों तीनों फिल्मों को आज सिनेमाघरों में दूसरा दिन है, जिसमें दोस्तों जॉन अब्राहम की मूवी Vedaa, Akshay Kumar की मूवी khel khel mein और श्रद्धा कपूर की मूवी stree 2 शामिल है, जिसने दोस्तों बॉक्स ऑफिस के सभी बड़े रिकॉर्ड को धराशायी कर दिया है। तो वहीं दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले तीनों फिल्मों के दो दिनों के box office collection के बारे में, साथ ही दोस्तों बात करेंगे तीनों फिल्मों की world wide box office collection के बारे में। तो चलिए दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं इस वीडियो को। आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों। वहीं दोस्तों सबसे पहले बात की जाए जॉन अब्राहम की मूवी Vedaa के बारे में, तो दोस्तों Vedaa मूवी का बजट है जहां पैंसठ करोड़ रुपए का। वहीं दोस्तों इस मूवी में जॉन अब्राहम, अभिषेक बनर्जी, तमन्ना भाटिया अहम रोल में नजर आए थे। बात की जाए दोस्तों इस मूवी के box office collection के बारे में, तो दोस्तों इस मूवी के रिव्यू उतने अच्छे निकल कर नहीं आ रहे हैं कि दोस्तों ये मूवी फिर बजट को रिकवर बॉक्स ऑफिस पर हिट हो पाई। लेकिन दोस्तों बात करें इस मूवी के कलेक्शन के बारे में, तो इस मूवी ने पहले दिन 15 अगस्त को हॉलीडे को दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी बड़ा धमाका किया। इस मूवी ने पहले दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर छः करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए की कमाई की। लेकिन दोस्तों आज इस मूवी को सिनेमाघरों में दूसरा दिन है। वहीं दोस्तों आज नॉन हॉलीडे का दिन है, तो दोस्तों ये मूवी ने काफ़ी ज़्यादा ड्रॉप लेते हुए आज दूसरे दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर मात्र तीन करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई कर रही है। इसके साथ दोस्तों इस Vedaa मूवी के दो दिनों का टोटल इंडिया से नेट कलेक्शन हो रहा है दस करोड़ पच्चीस लाख रुपए का। तो इस मूवी ने दो दिनों में total world wide box office पर चौदह करोड़ पैंतीस लाख रुपए की कमाई कर ली है। लेकिन दोस्तों देखते हैं इस मूवी के आगे चल के इस मूवी का life time box office collection कितना होता है, क्योंकि दोस्तों अभी शनिवार सैटरडे बाकी है, क्योंकि दोस्तों इस महीने में आपको कई बड़े हॉलीडे देखने को मिल जाएंगे। भाई दोस्तों बात की जाए सुपरस्टार Akshay Kumar की मूवी khel khel mein की दो दिनों के box office collection के बारे में, तो दोस्तों आपको बताता चलूं इस मूवी को मुदस्सर अजीज के डायरेक्शन बनाया गया। वहीं दोस्तों इस मूवी का बजट है 120 करोड़ रुपए का। इस मूवी में Akshay Kumar, फरदीन खान, तापसी पन्नू, बोनी कपूर अहम किरदार में नजर आए थे। वहीं दोस्तों बात की जाए मूवी के box office collection के बारे में, तो इस मूवी ने पहले दिन नेशनल हॉलीडे को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर काफी बड़ा धमाका करते हुए इंडिया के अंदर पांच करोड़ छियानवे लाख रुपए की कमाई की। दोस्तों Akshay Kumar की कई पिछली फिल्मों से बेहतर ओपनिंग थी। वहीं दोस्तों बात की जाए इस मूवी के आज के दूसरे दिन के box office collection के बारे में, तो दोस्तों आज कोई भी हॉलीडे का दिन नहीं है। ये मूवी आज दूसरे दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर थोड़ा सा ड्रॉप लेते हुए तीन करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई कर रही है। इसी के साथ दोस्तों khel khel mein मूवी के दो दिनों का टोटल इंडिया से नेट कलेक्शन हो रहा है नौ करोड़ पचास लाख रुपए का। तो दो दिनों में इस मूवी ने total world wide box office पर चौदह करोड़ इकहत्तर लाख रुपए की कमाई कर ली है। तो दोस्तों अक्षय कुमार की मूवी khel khel mein की रिव्यूज काफी बेहतर निकल कर आ रहे हैं। ऐसे में दोस्तों कयास ये लगाया जा रहा है अक्षय कुमार कई दिनों के बाद एक सुपरहिट मूवी के साथ वापसी कर रहे हैं। वहीं दोस्तों बात करता चलूं इस साल की सबसे बड़ी ओपनर मूवी श्रद्धा कपूर की मूवी stree 2 के बारे में। तो दोस्तों इस मूवी की जितनी भी चर्चाएं की जाए वो दोस्तों कम है, क्योंकि दोस्तों इस मूवी ने सलमान खान की फिल्म टाइगर 3 और सनी देओल की मूवी गदर 2 के पहले दिन के कलेक्शन को भी पीछे छोड़ दिया है। लेकिन दोस्तों बात करता चलो इस मूवी के बारे में, तो इस मूवी को जहां अमर कौशिक के डायरेक्शन में बनाया गया, वहीं दोस्तों इस मूवी का बजट था 80 करोड़ रुपए का। इस मूवी में श्रद्धा कपूर, राजकुमार राव, पंकज त्रिपाठी जैसे कई बेहतरीन कलाकार देखने को मिले थे। वहीं दोस्तों बात किया जाए इस मूवी के box office collection के बारे में, तो दोस्तों आपको बताता चलूं इस मूवी के 14 अगस्त को इंडिया के अंदर पेड प्रीव्यू रखे गए थे, जिसने दोस्तों पेड प्रीव्यू से इंडिया के अंदर 8 करोड़ 35 लाख रुपए की कमाई की। वहीं दोस्तों बात की जाए इस मूवी के पहले दिन के कल के box office collection के बारे में, तो इस मूवी ने पहले दिन 15 अगस्त को इंडियन बॉक्स ऑफिस के सभी रिकॉर्ड तोड़ते हुए साल की सबसे बड़ी ओपनर मूवी बनते हुए 46 करोड़ 50 लाख रुपए की कमाई की। तो वहीं दोस्तों आज इस मूवी को सिनेमाघरों में दूसरा दिन है, लेकिन दोस्तों जैसा कि आपको बताया मैंने आज कोई भी हॉलीडे का दिन नहीं है, तो ये मूवी आज दूसरे दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर मात्र 23 करोड़ रुपए की कमाई कर रही है। इसी के साथ दोस्तों इस मूवी के दो दिनों का टोटल इंडिया से नेट कलेक्शन हो रहा है 77 करोड़ 85 लाख रुपए का। तो इस मूवी ने दो दिनों में total world wide box office पर 100 करोड़ 21 लाख रुपए की कमाई कर ली है। तो दोस्तों मूवी काफी बेहतर हो। वैसे दोस्तों ये माना जा रहा है ये मूवी लाइफ टाइम में 500-600 करोड़ रुपए की कमाई भी कर लेगी। लेकिन दोस्तों अगर आपने तीनों फिल्मों को देखा है, तीनों में से आपको सबसे बेहतरीन मूवी कौन सी लगी है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वहीं दोस्तों आपके हिसाब से तीनों फिल्मों का life time box office collection कितना होगा, कौन सी मूवी होगी हिट, कौन सी होगी फ्लॉप, बताइए कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ दोस्तों।